हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। तो गाइज आज पांच अर्जेंट ऑफिशियल नोटिस जारी हुए हैं स्टेट councelling को लेकर डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स के। तो गाइज आज मैं वो पूरा बताने वाली हूँ कि क्या अर्जेंट ऑफिशियल नोटिस जारी हुए हैं, किन किन स्टेट से ऑफिशियल नोटिस जारी हुए हैं। और गाइज सबसे पहले एक चीज़ और क्लियर कर दूँ कि जो रिवाइज्ड councelling शेड्यूल है वो आपको ज़रूर देखना है। councelling शेड्यूल जो है सभी स्टेट्स का चेंज हो चुका है और ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी हो चुका है रिवाइज्ड councelling शेड्यूल, वो आपको देखना है, ठीक है। क्योंकि जो राउंड टू और मॉपअप राउंड जो आगे के राउंड है वो उस रिवाइज्ड councelling शेड्यूल के अकॉर्डिंग ही जो है councelling कंडक्ट करवाई जाएगी। तो NEET UG से रिलेटेड पांच अर्जेंट ऑफिशियल नोटिस रिलीज हुए हैं। आज ये पूरा डिस्कशन इस वीडियो में होने वाला है। तो सबसे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि NEET UG से रिलेटेड हर स्टेट से रिलेटेड की latest update आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। और गाइज ये पूरी इन्फॉर्मेशन देखने के लिए वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। साथ में फ्रेंड्स यदि आप नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो Unacademy आपके लिए लाया है अमेजिंग ऑफर 33% ऑफ NEET UG subscription पर। तो गाइस जब तक अगर आपने subscription नहीं लिया है तो फटाफट से subscription लीजिएगा क्योंकि ये वैलिड होगा ओनली नाइन्थ मार्च तक है। तो थ्री मंथ पर 33% ऑफ और सिक्स मंथ के subscription पर 28% ऑफ। प्रिया वन एट कोड आपको यूज़ करना है तब आपको ये डिस्काउंट मिलेगा। तो NEET UG का अगर क्रैक करने का आपका सपना है तो थर्टी परसेंट ऑफ रहेगा फर्स्ट मार्च से नाइन्थ मार्च तक, जिसमें मॉक टेस्ट, टेस्ट सीरीज आपको दी जाएगी, question bank आप एक्सेस कर सकते हैं, डेप्थ एनालिसिस रहेगा वीडियो सॉल्यूशन के साथ में। तो प्रिया वन एट कोड यूज़ करना ना भूले गाइज। NEET 2022 को टारगेट बनाकर लास्ट लैप बैच आपका स्टार्ट हो रहा है नाइन्थ मार्च से, जिसमें इंडिया की टॉप मोस्ट फैकल्टीज़ के थ्रू आपको क्लासेस मिलेगी। और NEET UG 2023 का न्यू बैच आपका स्टार्ट हो रहा है नाइन्थ मार्च से, तो एक्सपर्ट्स के थ्रू आप क्लासेस ले सकते हैं, जो सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स होंगे उनके थ्रू आपको क्लासेस मिलेगी। और गाइज अब आपके कोई भी डाउट है तो सब डाउट आपके क्लियर हो सकते हैं। लाइव मेंटरशिप प्रोग्राम आपका रखा जा रहा है, बेनिफिट्स आपके रहेंगे, आप अपने मेंटर से डायरेक्ट कनेक्ट कर सकते हैं, जितने भी डाउट्स रहेंगे वो आप सॉल्व कर करवा सकते हैं, एग्जाम स्ट्रेटेजी जो होगी वो आप डिस्कस कर सकते हैं। तो गाइज इस तरीके से काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स है। और अगर आप Unacademy का कोई भी फ्री प्रोडक्ट यूज़ करते हैं तो प्रिया वन एट कोड यूज़ करने से उसको फ्री ऑफ कॉस्ट अनलॉक कर सकते हैं। और यदि Unacademy का आप कोई भी पेड कोर्स लेते हैं तो प्रिया वन एट कोड यूज़ करने से आपको फ्लैट अमेजिंग डिस्काउंट मिलेगा, जो वैलिड टाइम है उसके अकॉर्डिंग थर्टी थ्री परसेंट ऑफ। और उसके अलावा अगर वैसे आप लेते हैं इस टाइम के अलावा तो आपको टेन परसेंट का ऑफ मिलेगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहाँ से डायरेक्टली आप इनरोल कर सकते हैं।
अब गाइज हम बात करते हैं, पांच अर्जेंट नोटिस जारी हुए हैं स्टेट councelling को लेकर। कुछ स्टेट्स ने अपना councelling शेड्यूल चेंज किया है, तो कुछ ने, कुछ ने राउंड टू से रिलेटेड जो ऑफिशियल नोटिस है वो रिलीज़ किया है। तो देखिए हम डायरेक्टली देख लेते हैं, डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स के हैं गाइज ये। तो गाइज मैंने सबसे पहले बिहार स्टेट की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन की है। आप देखेंगे एक लेटेस्ट ऑफिशियल नोटिस जारी हुआ है। किसको लेकर है ये? Important notice regarding publication of second round seat allotment of under graduate medical admission counselling MBBS, BDS, BVSc और एएच के लिए, ठीक है। मेडिकल, डेंटल और बिहार वेटरनरी और प्राइवेट मेडिकल डेंटल कॉलेजेस जो है इनसे रिलेटेड है। तो देख लिए, हम देख लेते हैं एक्चुअल में इस ऑफिशियल नोटिस के अंदर है क्या। तो गाइज ये मैंने डायरेक्टली ऑफिशियल नोटिस ओपन किया है, Bihar combined entrance competitive examination board, ठीक है, under graduate medical admission counselling से रिलेटेड है। तो क्या दिया है, in continuation to advertisement number B C E C E B dated 16th Feb, it is to inform all concerned and candidates of UGMAC 2021 that due to change of schedule, ठीक है, councelling शेड्यूल एक बार आपको चेक कर लेना है, चेंज हो चुका है। Change of schedule of NEET UG 2021 second round counselling of all India quota by MCC, the second round seat allotment result of UGMAC 2021 will be published on 10th March 2022, ठीक है। तो अब 10 मार्च को जो है रिजल्ट वो अनाउंस होगा गाइज। ये आपका फर्स्ट अर्जेंट ऑफिशियल नोटिस था। अब हम चलते हैं सेकंड स्टेट पर। तो गाइज ये है सेकंड स्टेट राजस्थान। तो राजस्थान को लेकर क्या जो, अ, न्यूज है वो हम देख लेते हैं। तो देखिए गाइज राजस्थान का जो रजिस्ट्रेशन अमाउंट पेमेंट है वो एक्सटेंड कर दिया गया है। Date of making online payment of registration amount is extended up to six March 2022 11:45 P M, रात को 12 बजे तक का टाइम दिया गया है। तो गाइज जिन भी स्टूडेंट की पेमेंट अभी पेंडिंग है वो कर सकते हैं। यहाँ पर क्लियरली यहाँ नोटिफिकेशन में भी मेंशन है, अगर कोई स्टूडेंट वहाँ पर ध्यान नहीं देता है तो। पहले 3 मार्च की डेट थी, अब 6 मार्च कर दी गई है। तो आप, अ, रात 11:45 पी एम तक आप जो आपकी पेमेंट है वो आप कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन अमाउंट अगर, अ, जिस भी स्टूडेंट की रह गई थी तो वो अपना पूरा कर सकते हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पर। ये गाइज लेटेस्ट ऑफिशियल नोटिस जो कि एमसीसी के थ्रू रिलीज़ किया गया, ठीक है। इसके अंदर क्या दिया गया है, जो भी कैंडिडेट्स और जो भी कॉलेज पार्टिसिपेट कर रहे हैं councelling के अंदर, उनके लिए एक्चुअल में जिन स्टूडेंट्स का सिलेक्शन हुआ है और आगे जिनका होने वाला है, ठीक है, राउंड 1, राउंड 2 और आगे मॉप अप स्ट्रे वैकेंसी राउंड अभी आपका कंडक्ट होना है, तो जिन स्टूडेंट्स का, अ, आ, सिलेक्शन हुआ है राउंड वन राउंड टू में, प्रॉब्लम क्या आई है कि जब उनका रिपोर्टिंग टाइम में, आ, उनका माइग्रेशन सर्टिफिकेट ना मिलने की वजह से स्टूडेंट्स को बाहर निकाला जा रहा था। उस वजह से एमसीसी ने ये ऑफिशियल नोटिस जारी किया है कि जो, अ, माइग्रेशन सर्टिफिकेट है वो डिजायरेबल है लेकिन मैंडेटरी नहीं है। स्टूडेंट को टाइम देना चाहिए। ए, आ, ऐसा नहीं है कि उनके पास माइग्रेशन सर्टिफिकेट नहीं है तो उनको बाहर कर दिया जाए, उनका कैंडिडेचर रद्द कर दिया जाए। उसके रिगार्डिंग ये ऑफिशियल नोटिस है, तो एक बार हम इसको देख लेते हैं। तो क्या दिया है, it is for the information to candidates participating colleges that migration certificate for reporting of UG counselling is a desirable document but not mandatory. ठीक है, हेंस तो एडवाइस किया जा रहा है सभी कॉलेजेस को that in any case, in case any candidate is not able to produce migration certificate, the college can admit the candidate provisionally by receiving an undertaking from candidate that he और she will submit the migration certificate within a period of seven days. ठीक है, अगर इस केस में कुछ ऐसा होता है कि स्टूडेंट, अ, अनेबल हो जाते हैं अपना, अ, माइग्रेशन सर्टिफिकेट लाने में, उम, तो उन स्टूडेंट्स का प्रोविजनली जो है एडमिशन कर लिया जाए और उनको सेवन डेज़ का टाइम दिया जाए माइग्रेशन सर्टिफिकेट लाने के लिए, ठीक है, सबमिट करवाने के लिए। ये ऑफिशियल नोटिस में बोला गया है। तो जो भी कैंडिडेट है उनको डिनाई नहीं किया जा सकता है एडमिशन के लिए माइग्रेशन सर्टिफिकेट ना होने की वजह से। तो गाइस, जिन भी स्टूडेंट्स को अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम आ रही है और कॉलेज के थ्रू बाहर निकाला जा रहा है तो वो ये ऑफिशियल नोटिस है वो दिखा सकते हैं। ठीक है, उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए ऑफिशियल नोटिस जारी किया गया है। अब हम चलते हैं जो नेक्स्ट ऑफिशियल नोटिस है उसकी तरफ। तो गाइज ये नेक्स्ट ऑफिशियल नोटिस है, ठीक है, kind attention to all candidates, जो भी ऑनलाइन councelling के अंदर पार्टिसिपेट कर रहे हैं उन सभी कैंडिडेट्स के लिए ये एक अर्जेंट ऑफिशियल नोटिस एमसीसी के थ्रू जो है, अ, डाला गया है। तो क्या बोला गया है इसमें, it has come to notice of MCC. ये एमसीसी की नोटिस में आया है कि कुछ ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो जानबूझकर ट्राई कर रहे हैं अपनी सीट को ब्लॉक करने के, ठीक है, बाय ऑप्टिंग चॉइस के लिए, अ, for the seats and not joining the allotted seat. जो भी अलॉट होती है सीट उनको ज्वाइन ना करके और ऑप्शन में रख के। तो MCC DGHS is actively tracking. अब एमसीसी क्या कर रही है, एक्टिवली उसको ट्रैक कर रही है, मॉनिटरिंग कर रही है कैंडिडेट्स के, ऐसे कैंडिडेट्स की जो अपनी सीट को ब्लॉक किए बैठे हैं, ठीक है, और जि-, जिन जिन कॉलेजेस में ब्लॉक हो रही है सीट, अ, उनको मॉनिटरिंग की जा रही है। यदि ऐसा कोई भी, अ, केस आता है, if at any level of, uh, the counselling it is found, यदि अब पाया जाता है तो स-, कि सीट को जानबूझकर ब्लॉक किया जा रहा है, the seat is blocking, uh, is done deliberately with malicious intent, तो such candidates will be dealt accordingly. ठीक है, क्योंकि देखो ऐसा होता है कुछ स्टूडेंट्स जो है तो गाइज़ ऐसा अगर कुछ पाया जाता है कि तो उसके ऊपर कार्रवाई की जाएगी उसके अकॉर्डिंग ही, ठीक है। क्योंकि कुछ कॉलेजेस भी ऐसे हैं जो स्टूडेंट अगर ज्वाइन नहीं कर रहे हैं तो काउंसलिंग में वो सीटें नहीं दे रहे हैं ताकि स्ट्रे वैकेंसी राउंड या आफ्टर दैट जो स्टूडेंट्स हैं उनका प्राइवेटली या मैनेजमेंट कोटा से एडमिशन ले पाए डोनेशन के बेसिस पर, ठीक है। तो अगर ऐसा कुछ भी पाया जाता है तो कॉलेज को और स्टूडेंट को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है, तो ऐसा आपको नहीं करना है गाइस, ठीक है। तो ये सब था आपके काउंसलिंग से रिलेटेड। और जो मॉप अप राउंड की काउंसलिंग है ऑल इंडिया कोटा की, उसका जो सीट मैट्रिक्स है गाइस उसकी जारी हो जाएगी। एट्थ और नाइन्थ मार्च का टाइम दिया गया है। काउंसलिंग शेड्यूल जो फोर्थ काउंसलिंग शेड्यूल है वो आपको चेक कर लेना है, उससे रिलेटेड ऑलरेडी वीडियो मैं डाल चुकी हूँ, ठीक है। फिर भी अगर आपको कोई डाउट होता है तो कमेंट के जरिए आप पूछ सकते हैं, और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना गाइस बिल्कुल भी ना भूले। तो जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू गाइस।